हलो एवरिवन, आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगर उत्री अच्छे तरीकों साप लोग का पढ़ाई भी चार रहा होगा है इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं आपके कक्छा दस्वी गडित की अध्याय तेरा को इससे पहले एक बात और आप लोगों को कुछ दिनों से असाइन्मेंट के बाद से आप लोगों को वीडियो नहीं मिल रहा था इसका रीजन ये है कि कुछ तब्यद का इसू था बेगया तो आप लोग एकदम से बेफिकर रहे हैं आपको पूरी ही पूरी वीडियो आपको पूरे चेप्टर का वीडियो आप लोग को पूरे डाउट का वीडियो आप लोग को मिलेगा ही मिलेगा 100% एक्जाम से पहले ही बनता है उसको अपको कमेंड जरूर करेंगा उसका वीडियो जरूर बनाऊंगा ठीक है और आपको पुरी वीडियो कंप्लीट भी कराऊंगा रिविजन भी कराऊंगा अपको परिक्षा बोच से बोलोगे तो परिक्षा बोच से रिविजन कराऊंगा ठीक है और आपको इ रथाना कि अपलोगो कॉन कॉन से सब्जेक्ट का पटेश्ट सीरिश सहिए है अप लोग को क्वेश्ण दे दिया जाएगा आप लोग को उसको करके देखना रहे तो चलो देखते हैं इस वीडियो में कि अधियाय 13 के जामीती रचनाय के मीनिंग समझते हैं कि अगर पहली बार पढ़ रहे होंगे नाइंध में तो पढ़े नहीं है ना हम लोग इसको ली नहीं गया है तो पेंत में फर्स्ट टाइम हो रहा होगा है ना तो देखो जामीती बोलते किसके हैं तो ध्यान से सुनना गडित की वह साखा जिसके अंदरगत हम लोग 2 या 2 से अधिक रेखा खंडों से बनी आकृति मतलब रेखा खंडों से बनी हुई आकृति रहेगा तो उसे हम लोग जामिती आक्रिती बोलते हैं, ठीक है, तो जिसके अंतरगत हम लोग क्या करते हैं, दो या दो से अधिक रेखा कर्णों से, बनी आक्रितियों का अध्यान करते हैं, उसको हम लोग जामिती रचनाएं काते हैं, जामिती रचना में क्या सकता है, त्री बूज, चतुर बूज, है ना, यह सभी चीज़ आ सकता है, बहुत चीज़ ऐसा है, जो रेखासी बनी आकरिती, वो सभी चीज़ आ जाएगा, तो अप लोग देख सकते हैं कि यह सब आकरिती भी अप लोग का क्या हो जाएगा, जैमिती आकरितियों में आ जाएगा, है ना, clear है, तो उसकी हम लोग को रचना करना है मतलब उन्हीं सभाकृतियों को रचना करना है बनाना है इसमें तो चलो देखते हैं कि हम लोग को इस पूरे चेप्टर में पढ़ना क्या क्या है आप लोग को एक चीज़ और बता दू मैं कि इस पार्ट से हम लोग को सिर्फ और सिर्फ तीन क्वेस्टन करने वाला है तो पहला क्या पढ़ना पढ़ेगा हम लोग को समरूप त्रीभूच की रचना करना सिखने है यह होती है समरूप त्रीभूच को किसे बोलेंगे सपोस्थ दैट हमारे पस कोई एक नाप दे दिया रहेगा कि त्रीभूच बनाओ फिर उसका समरूप त्रीभूच बनाओ इतनी ही नाप को सेम तूसे में को और त्रीभूच ड्रॉच करना रहेगा तो वो कैसे करेंगे एक और त्रीभूच ऐसे अगर हम लोग को इसके लिसक व्रीद की रचना अंतव व्रीद की रचना अभी अंतव व्रीद होते क्या है तो अप लोग यह जानके रखिए कि मान की चलू यह त्रीभूच है ना अभी तो त्रीभूच है आप लोग के अंदर में व्रीद बनाएंगे है ना अंतव व्रीद मतलब अंदर में व्रीद इस टेप का ऐसे ठीक है अंदर में वृषिद बनाने तो वो कैसे बने को वृषिद के लिए आप लोगो पता एक सेंटर को पता हो गहाँ तभी तो बना पाएंगे तभी तो बना पाएंगे बीना केंद्र के कहाँ बनेगे और यह बाहर भी नहीं जाना चीजिए जैसे कि किमारा ऐसा हुआ थब है ना कहां पर केंदर लेंगे रख रख के तो नहीं देखेंगे ना टेके तो एकदम फिक्स जगर ढूने के लिए हम लोग पूरी तरह के से में स्टेप भाई स्टेप आपको बहुत असान भासा में समझाऊंगे और अगला देखते क्या आएगा इसम आप लोगो बताया भी हो है ना तो उस वीडियो को भी जरूर देखना ताकि और भी यह असानी समझा जाए वैसे एक बार और बताऊंगा आप लोग चिंता मत कीजिए अगर नहीं देखे हैं तो परीवरीत मतलब इसके बाहर में विरिद बनाना है है ना कैसे यह इस तरीक आपको मैं स्टेप बाई स्टेप सिखाऊंगा आप लोग देख सकते हैं कि इसका डियागरम जैसे अंतरवरीत का डियागरम इस तरीका से बनेगा है ना परीवरीत का डियागरम को आप लोग इस तरीका से बनाएंगे ठीक है इसी दरगा से एक दाम एक्जेक्ट करेक्ट ह करेक्ट आप लोग को ड्रॉ करना पूरी की तरीका से सिखाऊंगा ठीक है अप लोग सिर्फ और सिर्फ ये तीनों कुस्टन ही पढ़ेंगे तीनों के छोड़ एक भी कुछ नहीं पढ़ने वाले इसपर ठीक है और आप लोग के पास अगर बुक हो तो आप लोग बुक ओपन परिवरित के लिए अप लोग का इसका वालट पूरा का पूरा कम्प्लीट हो जाएगा आप करसन इसके बाहर कहीं से नहीं आने वाला है और अंतरवरित परिवरित के लिए अप लोग क्या करो परिक्षा बोद से पूरा करने चीज़ को परिक्षा बोद होगा या नहीं हो हो रहा है ठीक है आई होप यह वीडियो आपके लिए यूजपूर होगा तो यदि आप चैनल पर नहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखे जिस आपको एक यूजपूर कंटेंड का और साथी साथ बोर्ड एक्जाम में एक अच्छे मार्स लाने में आप लोग को मदद मिलती रहेगे टेक है मिलते हैं अगली वीडियो पर